नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बंगाल से टाटा की नैनो फैक्ट्री के जाने के पीछे CPI(M) को जिम्मेदार ठहराया। जब बात उठी तो उन्होंने अपने से पल्ला झाड़ते हुए नैनो के लिए यानी टाटा कंपनी का जो पूरा टिकरा है वो माकपा के सिर फोड़ डाला। क्या कहा ममता बनर्जी ने और माकपा की क्या कुछ जो है प्रतिक्रिया रही, इसके बारे में आइए विस्तार से जान लेते हैं। बता दें, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने उत्तर बंगाल में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ये बातें कही थी। उन्होंने कहा कि इसके लिए तत्कालीन वाम मोर्चा सरकार जिम्मेदार है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सिलीगुड़ी में विजया सम्मेलन के कार्यक्रम को संबोधित किया। यहां उन्होंने कहा, कई लोग कह रहे हैं कि मैंने टाटा को भगा दिया और अब वे नौकरी दे रहे हैं। टाटा को इस राज्य से बाहर निकालने के लिए मजबूर करने मैं नहीं, माकपा थी। वे जबरदस्ती जमीन हड़पना चाहते थे और हमने उन जमीनों को अनिच्छुक किसानों को वापस कर दिया। माकपा पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा, आप ही थे जिन्होंने जबरदस्ती लोगों की जमीन हड़पने की कोशिश की थी। हमने उन जमीनों को अनिच्छुक किसानों को वापस कर दिया। भूमि को बलपूर्वक अर्जित करने की आवश्यकता नहीं है। मैं सभी उद्योगपतियों से कहना चाहती हूं कि यहाँ कोई भेदभाव नहीं है। मुख्यमंत्री बुधवार को सिलीगुड़ी के कावाखाली मैदान में विजय सम्मेलन में शामिल हुई। उन्होंने यहां उत्तर बंगाल के विकास पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि Trinamool Congress के नेतृत्व वाली सरकार के दौरान दक्षिण बंगाल के साथ-साथ उत्तर बंगाल ने भी समान रूप से प्रगति हुई है। ममता ने यह भी कहा कि उन्होंने राज्य की खातिर और अधिक निवेश आकर्षित करने की पहल की है। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल पर्यटन का गंतव्य जो है गंतव्य बन गया है। हमें दुनिया के शीर्ष पर होना है। इससे यहाँ कई होटल और आईटीआई और पॉलिटेक्निक कॉलेज आ जाएंगे। हम प्रशिक्षण देंगे और लोगों को रोजगार मिलेगा। मैं सभी उद्योगपतियों से कहना चाहती हूँ कि यहाँ कोई भेदभाव नहीं है। वे यहाँ निवेश कर सकते हैं और रोजगार के अधिक अवसर पैदा कर सकते हैं। बता दें कि Singur, जो कभी कई फसलों की खेती के लिए जाना जाता था, 2006 में टाटा मोटर्स द्वारा अपनी सबसे सस्ती कार निर्माण इकाई नैनो के निर्माण के लिए यहां प्लांट लगाए जाने के बाद यह सुर्खियों में छा गया।
वाम मोर्चा सरकार ने राष्ट्रीय राजमार्ग दो के साथ कंपनी के लिए ना कंपनी के लिए 997.11 एकड़ का अधिग्रहण किया और इसे टाटा को सौंप दिया था। इसका किसानों ने विरोध किया था। किसानों के प्रदर्शन का नेतृत्व करते हुए ममता बनर्जी ने 26 दिनों की भूख हड़ताल का आह्वान किया था, जिसमें तीन एकड़ जमीन की वापसी की मांग की गई थी, जिसे कथित तौर पर जबरन अधिग्रहित किया गया था। इसे ही Singur के टाटा के टाटा के जाने का कारण माना जाता है। यही कारण है कि 2011 में ममता बनर्जी की Trinamool Congress सत्ता में आई थी। ममता बनर्जी की टिप्पणी पर प्रतिक्रिया देते हुए माकपा के वरिष्ठ नेता सुजान चक्रवर्ती ने कहा, सवाल उठ रहे हैं, वो इस तरह की टिप्पणी क्यों कर रही है? वो खुद का मजाक बना रही है। दरअसल वो बेनकाब हो चुकी है। बंगाल में कृषि की स्थिति बहुत खराब है, यहाँ तक कि उद्योग भी नहीं है। पिछले 11 सालों में एक भी फैक्ट्री का उद्घाटन नहीं हुआ है। प्राइवेट नौकरियों को सरकारी नौकरी दिखाने की चाल का पर्दाफाश हो गया है। बंगाल के युवाओं को अपमानित किया जा रहा है क्योंकि उन्हें नौकरी की तलाश में राज्य से बाहर जाना पड़ता है। ममता ने सिलीगुड़ी के दार्जिलिंग जिले में भी एक जनसभा को संबोधित करने के दौरान कहा कि मैंने टाटा को बाहर नहीं किया, माकपा ने किया है। मैंने बाद में किसानों को जमीन वापस कर दी। रतन टाटा ने Singur से निकलने के फैसले की घोषणा करते समय अपने भाषण में भी ममता बनर्जी को भी परियोजना बंद करने के निर्णय के लिए काफी हद तक जिम्मेदार ठहराया था। उस समय विपक्ष की नेता भी वो थी। उन्होंने कहा था कि मुझे लगता है कि यदि आप मेरे सिर पर बंदूक रखते हैं तो आप या तो ट्रिगर खींचते हैं या बंदूक हटा लेते हैं, क्योंकि मैं अपना सिर नहीं हटाऊंगा। मुझे लगता है कि जो है सुश्री बनर्जी ने ट्रिगर खींच लिया है। Singur से हटने के बाद गुजरात का साणंद नैनो फैक्ट्री का नया ठिकाना बन गया। ममता ने इसे लेकर ये कहा कि हालांकि अब उनका लक्ष्य नए उद्योग स्थापित करना है, फिर भी वो किसी भी परियोजना के लिए जबरन भूमि अधिग्रहण के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि 2011 में हमारे सत्ता में आने के बाद से कई जो है औद्योगिक परियोजनाएं शुरू की गई, लेकिन कभी भी जबरदस्ती भूमि अधिग्रहण नहीं हुआ। वास्तव में Singur में ममता ने भूमि अधिग्रहण विरोधी आंदोलन के वाम मोर्चे के ग्रामीण वोट बैंक को उनके पाले में ला दिया था। वही वजह थी कि वो 2011 में ममता वामपंथियों के 34 साल के शासन का अंत कर मुख्यमंत्री बनी थी। हालांकि तब से टाटा समूह का पश्चिम बंगाल में ताजा निवेश एक भ्रम बना हुआ है, जो कि टूटने का नाम नहीं ले रहा। लेकिन टाटा अब जिस तरीके से लोगों को नौकरी दे रही है तो ममता बनर्जी पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर ममता बनर्जी ने ऐसा क्यों किया जिससे आज के युवा, बंगाल के युवा इतने ज्यादा परेशान और हताश हुए पड़े।
तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि ममता बनर्जी जो कि खुद इस चीज़ के लिए जिम्मेदार थी, बात करें लोगों की तो लोगों ने भी ये बातें सामने रखी, उन्होंने भी तस्वीरें साझा की ममता बनर्जी के भूख हड़ताल की, जहां पर राजनाथ सिंह भी पहुंचे हुए थे और उन्होंने बताया कि आखिर ममता बनर्जी ये झूठ बातें क्यों बोल रही है। पूरे सबूत जो है वो मौजूद है। 26 दिन के भूख हड़ताल पर जब वो थी वो भी सभी को बा-, इसके बारे में जानकारी है। आखिर पश्चिम बंगाल में CPI(M) का राज खत्म करने के पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या था, ये भी जनता बहुत ही बेहतरीन तरीके से जानती है। तो कहीं ना कहीं टाटा को भगाने के लिए Singur में और पश्चिम बंगाल में सत्ता में आने के लिए जो खेल ममता बनर्जी ने खेला था उस वक्त, उनकी चर्चाएं आज भी है। लेकिन ममता बनर्जी उसे झुठलाने का प्रयास कर रही है, ममता बनर्जी उसे गलत बताने का प्रयास कर रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। ऐसे में साफ तौर पर आप देख सकते हैं ममता बनर्जी जो है माकपा को जिम्मेदार ठहराई है कि माकपा ही, अ, जो है कारण है जिसके वजह से टाटा चली गई थी, ना कि मैं कारण हूँ। और ममता बनर्जी का अब झूठ भी बेनकाब हो गया है क्योंकि माकपा की तरफ से भी प्रतिक्रिया आ गई है। उनका ये कहना है कि ममता बनर्जी इस तरीके की बयानबाजी करके सिर्फ और सिर्फ खुद का मजाक बना रही है, क्योंकि जनता सब कुछ जानती है। और लोग अब सवाल ये भी पूछ रहे हैं कि आखिर ममता बनर्जी इस तरीके के स्टेटमेंट्स क्यों दे रही है। कई लोग ये कह रहे हैं, उन्होंने कहा, क्योंकि ममता बनर्जी ने कहा कि कई लोग कह रहे हैं कि मैंने टाटा को भगा दिया और अब वे नौकरी दे रहे हैं। टाटा को इस राज्य से बाहर निकालने के लिए, मजबूर करने के लिए मैं नहीं, माकपा थी। वे जबरदस्ती जमीन हड़पना चाहते थे और हमने उन जमीनों को अनिच्छुक किसानों को वापस कर दिया। तो माकपा पर यह हमला था उनका और उसके बाद प्रतिक्रिया भी हमने आपको बताई है कि क्या कुछ उनकी प्रतिक्रिया रही। तो ऐसे में हमने जो है आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या था, किस तरीके से ममता बनर्जी आज के वक्त में टाटा के Singur से जाने का जिम्मेदार माकपा को बता रही है। तो माकपा ममता बनर्जी के बयान को उनका खुद का मजाक बनाना बता रही है, और लेकिन सच्चाई क्या है ये सभी को पता है कि 2006 में टाटा कंपनी के खिलाफ ही ममता बनर्जी ने खुद 26 दिन का हड़ताल किया था, भूख हड़ताल, और उनकी तस्वीरें भी अब लोग साझा कर रहे हैं। तो ऐसे में हमने आपको पूरा मामला विस्तार से बताया है और अब इस मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।